जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। बात करेंगे अप्रैल 2023 कैसे व्यतीत होगा हमारे Mithun rashi के जो भी प्यारे जातक जातिका हैं, आपके लिए क्या खास है अप्रैल में, आखिर आपके लिए क्या परिवर्तन आने वाला है। आखिर आपके लिए बहुत रिसर्च करके, बहुत मेहनत करके ये rashifal आपके लिए लेकर के आए हैं ताकि आपको सटीक जानकारी दे पाए। तो अप्रैल मेरी मेरी दृष्टि से अगर देखा जाए, दो तीन चीजों को लेकर के बहुत शानदार नजर आ रहा है। वो कौन कौन सी चीजें हैं जिसको लेकर के बहुत शानदार नजर आ रहा है? एक तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी बुध टेंथ हाउस में गोचर करेंगे। खैर नीचस्थ रहेंगे लेकिन उनका परिवर्तन भी होगा, तो ये एक अच्छा संकेत भी कहा जा सकता है। टेंथ हाउस में बुध का गोचर आपके राशि स्वामी का, एक चीज इंपॉर्टेंट जो होगी, एक तो बीपी पर विशेष ध्यान देना होगा, ब्लड प्रेशर बढ़े इस प्रकार का संकेत आपकी राशि में नजर आ रहा है। मंगल के गोचर करने से क्रोध पर बहुत कंट्रोल की आवश्यकता होगी। क्रोध के कारण बनते हुए कार्य बिगड़ेंगे, इसलिए गुस्सा मत कीजिए। क्रोध पाप का मूल है। जितना मन में शांति रखेंगे उतना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। ये मेरा सजेशन आपके लिए है, अगर आप इसको अपने जीवन में अपनाना चाहें तो ये बहुत फायदेमंद होगा आपके लिए। दूसरा, क्योंकि शुक्र 6 तारीख को चले जाएंगे ट्वेल्थ हाउस के अंतर्गत, नींद से संबंधित समस्याएं आपकी दूर होंगी। विदेश यात्रा जो बच्चे पढ़ाई को लेकर के करना चाहते हैं, यदि आप अपने बेटे या बेटी को विदेश भेजना चाहते हैं, ये आपका सपना पूरा होता हुआ दिख रहा है। कोर्ट कचहरी में कोई मामला चल रहा है, वो आपके पक्ष में आए, इस प्रकार का संकेत आपकी राशि में निश्चित रूप से नजर आता है। 21 तारीख को टेंथ हाउस के स्वामी बृहस्पति इलेवेंथ हाउस में आ जाएंगे। अभी तक टेंथ हाउस में थे, आप भाग दौड़ खूब कर रहे थे, बिजनेस आ भी रहा था, काम आ भी रहा था, लेकिन उसका फल आपको प्राप्त नहीं हो रहा था। तो अब जो काम आपने इतने दिन तक किया है, भाग दौड़ करके किया है, उस कार्य का जो मीठा रिजल्ट आपको प्राप्त होना चाहिए, जो उस कार्य का फल आपको प्राप्त होना चाहिए, वो प्राप्त होने जा रहा है। इस महीने में सूर्य का टेंथ हाउस में आपके साथ आपके लिए गोचर करना, बुध का गोचर करना, बृहस्पति का गोचर करना, ये दिखा रहा है कि अप्रैल फर्स्ट वीक में आपका प्रमोशन होने जा रहा है। आपको कुछ नई जिम्मेदारियां, कुछ नई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलने जा रही हैं, जो आपके लिए वास्तविकता में बहुत लाभप्रद होंगी, बहुत फायदेमंद होंगी। तो इस प्रकार का संकेत आपकी राशि में है। पुत्र के जीवन में कुछ डिफरेंट या पुत्री के जीवन में कुछ परिवर्तन होने जा रहा है, इस प्रकार का संकेत भी आपकी राशि में पूरी तरह से नजर आता है। भाग्य का पूरा सपोर्ट मिलेगा, बस धर्म के मामले में कभी भी इस प्रकार उदंडता करने की आवश्यकता नहीं है कि धार्मिक जो भावना है वो भड़कने के कारण किसी से आपके संबंध खराब हो, ऐसा संकेत नजर आता है। ध्यान रखिएगा, विवाह को लेकर के चल रही चिंताएं इस महीने पूरी तरह से दूर होने जा रही हैं। जो भी शादी को लेकर के चिंताएं थी वो दूर होंगी। पार्टनर के साथ चल रही प्रॉब्लम भी इस माह में दूर हो जाए, पार्टनर के साथ चल रही लड़ाई इत्यादि इस महीने में दूर हो, इस प्रकार का संकेत भी आपकी राशि में पूरी तरह से नजर आता है। रोज रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे आपके साथ लाइव आता हूं, आप मेरे साथ लाइव जुड़ करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस माह की एक तो 9 तारीख, 11 तारीख, 14 तारीख, 16 तारीख, 22 तारीख, ये तारीख आपके लिए बहुत शुभ है। ध्यान रखिए, किसी भी कार्य के लिए बहुत शुभ है। जो भी कार्य आपके लिए रुके हुए हैं वो इन तारीखों में करेंगे, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नए कार्यक्रम के साथ आपके सामने आज आऊंगा, तब तक के लिए आप बहुत प्रसन्न रहें इन्हीं शुभकामनाओं के साथ। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।